नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel teaching exam overload पे। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हम लोगों ने यूपी टेट super TET की क्लासेज स्टार्ट कर दी हैं। आज के सेशन में हम लोग यूपी टेट super TET के अंतर्गत आपकी जो ईवीएस के पोर्शन से प्रश्न बनते हैं, हम लोग SCERT BOOK यानी हमारा परिवेश कक्षा चार की जो बुक प्राइमरी की होती है, इसमें हम लोग मेन मेन जो पॉइंट है उसको कवर करेंगे। इसकी मैंने साठ नोट्स बनाई है, जिस इससे बाहर से आपके एक भी प्रश्न नहीं बनेंगे। हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग SCERT BOOK की सीरीज चला रहे हैं। SCERT BOOK आज से स्टार्ट हो रही है आपकी, जिसमें हम लोग SCERT BOOK आपके class 4, 5, 6 और 7 की ईवीएस बुक को कवर करवाएंगे और इसके बाद 8 तक की आपकी ईवीएस बुक करवाएंगे। उसके बाद जैसे ही आप लोग 4, 5, 6, 7, 8 की ईवीएस बुक हो जाएगी आपको, हम लोग उसके बाद आपकी जो भूगोल की हो गई या SCERT BOOK भूगोल जो प्राइमरी में आपकी भूगोल की बुक लगती है, उसमें भी हम आपको 6, 7, 8 की कवर करवा देंगे, जिसकी नोट्स तैयार हो रही है। ऐसे ही हम लोग हिस्ट्री की कवर करवा देंगे आपको, 6, 7, 8 की हिस्ट्री कवर करवा देंगे। तो अगर आप लोग यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी टेट में आपकी पेपर 2 क्लियर हो जाएगा यहीं से। और अगर आप लोग साइंस की तैयारी कर रहे हैं तो लगभग आपके सभी पोर्शन जो, अ, सिलेबस में दिए गए हैं 6, 7, 8 की बुक से ही कवर हो जाएगा। इसमें आपके उत्तर, उत्तर प्रदेश स्पेशल जो पूछा जाता है उस वो भी आपके इस ईवीएस बुक से ही कवर हो जाएगा। तो आप लोग बेफिक्र रहिए, आज से हम लोग SCERT BOOK की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। बस आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल के साथ बने रहिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हूँ, आपको Pdf और नोट्स प्राप्त करने के लिए आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए। जैसे ही class 4 समाप्त होगी इसका Pdf मैं आपको अपने चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इसके लिए आप लोग बेफिक्र रहिए, बस चैनल के साथ बने रहिए। तो आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग N C E R T cl-, अ, sorry, S C E R T book class 4 हमारा परिवेश, इसकी सारांश को हम लोग देखेंगे। यानी यहाँ से जो जो मेन मेन पॉइंट से प्रश्न बन चुके हैं पेपर में, बनते भी हैं, उन उन मेन मेन पॉइंट को हम लोग कवर करेंगे। ऐसे ही दो इसका 3 पार्ट आएगा, क्योंकि चैप्टर बड़े हैं तो इसको हम लोग 3 पार्ट, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाएंगे क्योंकि ज़्यादा ब-, बड़े वीडियो बनाने से भी कोई मतलब नहीं होता। 20 से 25 मिनट की वीडियो रहेगी, आपको मेन मेन पॉइंट को कवर करवाएंगे। उसके बाद ऐसे 3 पार्ट में आपकी class 4 समाप्त होगी और 2 से 3 पार्ट में आपकी क्लास फिफ्थ की SCERT BOOK हमारा परिवेश समाप्त होगा। फिर हमारा परिवेश 6, 7, 8, 8 तक की हम पूरी ईवीएस कवर करवाएंगे। SCERT BOOK में आपका भूगोल इतिहास कवर करवाएंगे, उसी में आपका नागरिक शास्त्र पॉलिटी सब आ जाएगा। तो इसके लिए आप लोग बेफिक्र रहिए, बस चैनल के साथ बने रहिए। चलिए फिर हम लोग आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं, जो कि यूपी टेट और super TET के लिए स्पेशल क्लास है। यहीं से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे पेपर में। तो चलिए आज का पहला पॉइंट हम लोग देखते हैं। आज के हमारा परिवेश पर्यावरण कक्षा 4, इसमें जो पहला पॉइंट आपका बनेगा, जिन लोगों के साथ हम रहते हैं वही हमारा परिवार होता है। तो परिवार क्या होता है? जिन लोगों के साथ हम लोग रहते हैं वही हमारा परिवार होता है। परिवार कितने प्रकार से होते हैं? तो अगर हम लोग परिवार की बात करें तो परिवार दो प्रकार से होता है। कौन कौन से? एकल परिवार और संयुक्त परिवार, यानी न्यूक्लियर फैमिली, जॉइंट फैमिली। अब यहाँ से प्रश्न बनता है, एकल परिवार क्या होता है, जॉइंट परिवार क्या होता है। तो सीधे शब्दों में समझिए, एकल परिवार की अगर बात की जाए जिसमें पति पत्नी उनके बच्चे, यानी जिसमें आप हो, मान लीजिए आप पढ़ रहे हैं और आ, आप मान लीजिए आप अकेले भाई हैं या आप हो, आप, आपका भाई और माता पिता, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एकल परिवार कहते हैं। और हम अब जॉइंट फैमिली की हम लोग बात करें तो अगर हम लोग जॉइंट फैमिली की बात करें उसमें आप हो गए, आ, आ, आप हो गए, आपके माता पिता हो गए, माता पिता के माता पिता हो गए, उनके भाई बहन हो गए, यानी आपके चाचा चाची, दादा दादी सब हो गए, इसको क्या कहेंगे, संयुक्त परिवार कहेंगे। यानी जिसमें आपके दो तीन परिवार जुड़े रहे, यानी आपके चाचा का परिवार हो, हाँ, आपके दादा दादी हों, माता पिता हों, सब एक परिवार में रहते हों, इसको क्या कहते हैं, जॉइंट फैमिली कहते हैं। तो एकल परिवार समझ गए होंगे और जॉइंट परिवार क्या होंगे। अगर परिवार की बात की जाए तो जिन लोगों के साथ हम रहते हैं वही हमारा परिवार होता है। परिवार दो प्रकार से होते हैं, एकल परिवार, संयुक्त परिवार। ठीक, एकल परिवार जैसा कि फिगर में भी आप लोग देख रहे होंगे, फिगर में आपके माता पिता आप या आपका एकल परिवार कहेगा, वहीं आपके माता पिता, हाँ, आपके भाई बहन, आपके चाचा, दादा दादी सब आ जाएंगे तो आपका संयुक्त परिवार कहलाएगा। ठीक, तो एकल परिवार यानी माता पिता और आप हो गए, सिर्फ तीन ही चार लोग रहोगे। अगर संयुक्त परिवार की बात की जाए, जॉइंट मतलब जॉइंट फैमिली की, तो उसमें आपके दादा दादी हो गए, उसके बाद आपके माता पिता हो गए, उसके बाद आपके माता पिता के भाई हो गए, यानी आपके चाचा चाची हो गए, चाचा चाची के लड़के हो गए, आप सब हो गए। हाँ, तो यानी इसमें पूरा संयुक्त परिवार हो जाएगा ना, चाचा के पत्नी हो गई, यानी आपकी चाची हो गई, उसमें सब हो जाएंगे तो आपका संयुक्त परिवार कहलाएगा। तो एकल परिवार क्या होता है, इस तरह के परिवार में माता पिता एवं बच्चे होते हैं, यानी एकल परिवार में सिर्फ आपके माता पिता और बच्चे होते हैं। कभी-कभी बच्चे माँ बाप के प्यार से वंचित रह जाते हैं। एकल परिवार में कामकाजी माँ बाप के घर पर न रहने पर बच्चे स्वयं को असुरक्षित महसूस करते हैं तथा स्वभाव में चिड़चिड़े हो जाते हैं। वहीं बच्चों के साथ दादा दादी, नाना नानी द्वारा सुनाई जाने वाली कहानियाँ कल्पना की चीज़ होती हैं। तो अगर एकल परिवार के रहने से बच्चों में कई चीज़ें की कमी भी हो जाती है, क्योंकि इस तरह के परिवारों में माता पिता एवं बच्चे ही होते हैं, तो कभी-कभी बच्चे माँ बाप से प्यार से वंचित रह जाते हैं, क्योंकि माँ बाप जो होते हैं अपने कामकाज में ही व्यस्त रहते हैं, तो बच्चों पे इतना समय नहीं दे पाते। लेकिन वहीं अगर वो जॉइंट फैमिली में रहें तो अपने चाचा के लड़कों के साथ खेलेंगे, दादा दादी का प्यार मिलेगा, उनसे कहानियाँ सुनेंगे, तो उसमें उनको प्यार से वंचित नहीं रह पाते, उनको पूरा वातावरण मिलता है, बच्चे खुलकर रहते हैं। तो एकल परिवार में यही कुछ दिक्कतें आती हैं, कभी-कभी बच्चे माँ बाप के प्यार से वंचित रह जाते हैं।
कामकाज माँ बाप के घर पर न रहने पर बच्चे स्वयं को असुरक्षित महसूस करते हैं, यानी माँ पिताजी काम चले गए, माता जी कहीं बाहर चली गई तो बच्चे अकेले घर में पड़ जाते हैं। लेकिन वहीं जॉइंट फैमिली में रहेंगे तो चाचा चाची के लड़के रहेंगे, उनके साथ खेलेंगे, दादा दादी रहेंगे, परिवार में और भी लोग रहेंगे तो असुरक्षित महसूस नहीं करेंगे। बच्चों के लिए दादी नाना नानी द्वारा सुनाई जाने वाली कहानियाँ कल्पना की चीज़ होती हैं, उससे बच्चा कल्पना करते हैं, उनके चिंतन शक्ति की विकास होती है। तो इसलिए जॉइंट फैमिली में बच्चों को कई तरह और संयुक्त परिवार जो होता है, इस तरह के परिवार में माता पिता और बच्चों के अलावा अन्य सगे संबंधी भी होते हैं। बच्चों को माँ बाप के अलावा अन्य संबंधियों का भी प्यार मिल जाता है। इसमें बच्चे को भरपूर स्नेह और प्यार मिलने के कारण उनका स्वभाव समाजीकरण ज़्यादा अच्छा हो पाता है। वहीं बच्चों को दादा दादी नानी की कहानियाँ सुनने को भी मिलती रहती हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे जॉइंट फैमिली में इसमें आपके दादा दादी हो गए, ठीक, माता पिता हो गए, उनके भाई हो गए, चाचा चाची के लड़के हो गए, यानी इसमें कई चीज़ होंगे जिसमें वातावरण अच्छा मिलेगा, स्नेह प्यार बच्चों को ज़्यादा मिलेगा, बच्चे घर में अकेले नहीं पड़ेंगे, माता पिता कहीं काम पे जाएंगे तो उनको दादा दादी रहेंगे, चाचा चाची के लड़के रहेंगे तो और लोगों से भी स्नेह मिलेगा, दादा दादी से कहानियाँ सुनेंगे, उनके चिंतन शक्ति की विसना चिंतन शक्ति का विकास होगा और ज़्यादा अच्छे से सोच सकेंगे कि कहानी में दादा दादी ने बताया था ये कैसे होगा, ऐसा क्यों हुआ होगा, तो इन सब पे बच्चे विचाराधीन हो जाएंगे ना। इसलिए संयुक्त परिवार का फ़ायदा ज़्यादा होता है बच्चों के साथ। वह स्थान जहाँ पर हम रहते हैं हमारा घर या आवास कहलाता है। यानी जिस स्थान पर हम लोग रहते हैं वही हमारा आवास होता है। यानी हम लोग जहाँ पे हैं अपने माता पिता के साथ रह रहे हैं वही हमारा आवास कहलाता है। कुछ लोग घर बनाने में केवल घास फूस तथा बांस बल्ली आदि का ही उपयोग करते हैं, ऐसे घर को हम लोग झोपड़ी कहते हैं। तो कुछ लोग जो होते हैं घर बनाने में केवल घास फूस तथा बांस बल्ली आदि का ही उपयोग करते हैं, तो ऐसे घर को हम लोग झोपड़ी कहते हैं। आज से लगभग ढाई हज़ार ईस्वी पूर्व विकसित सिंधु सभ्यता जो थी भारत की पहली नगरीय सभ्यता थी। इस सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी सुनियोजित नगर और भवन निर्माण व्यवस्था तथा समुचित जल निकास प्रणाली। तो आज से लगभग ढाई हज़ार ईस्वी पूर्व जो विकसित सिंधु सभ्यता थी और भारत की पहली नगरीय सभ्यता मानी जाती है, क्योंकि इस सभ्यता की प्रमुख जो विशेषता थी यहाँ सुनियोज सुनियोजित नगर थे, भवन निर्माण व्यवस्था आदि थी, समुचित जल निकास प्रणाली थी। जैसा कि आप लोग फिगर में देख रहे होंगे सिद्धू सिंधु सभ्यता की नगर योजना जो थी बहुत ही सब कुछ बहुत ही अच्छे ढंग से बनाया जाता था। पानी निकलने की व्यवस्था रहती थी, सब लोग एक लाइन से सारे घर बने रहते थे, यानी सब कुछ वहाँ व्यवस्थित था। हमारे दैनिक जीवन के विभिन्न कार्यों के दौरान नई कई अनुपयोगी पदार्थ बचते थे, जिन्हें हम कचरा या अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। तो हमारे दैनिक जीवन में हम लोग विभिन्न कार्यों में के दौरान कई अनुपयोगी पदार्थ को यूज करते हैं तो उसमें कुछ पदार्थ बच जाते हैं, इनमें हम कचरा या अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। जैसे सब्जी व फल के छिलके हो गए, उपयोग के बाद बची हुई चाय की पत्ती हो गई, टॉफ़ी हो गया, आपका बिस्किट आदि के रैपर हो गए, पॉलीथीन की थैलियाँ आदि हो गई, तो ये सब क्या हो जाएंगे, आपके अपशिष्ट पदार्थ या कचरा कहलाते हैं। कचरा प्रबंधन से तात्पर्य कचरे का उचित निस्तारण से है, यानी कचरा प्रबंधन से मतलब है कचरे को उस उसका उचित निस्तारण हो, कचरा इधर उधर फालतू न फेंका जाए। जिसमें हम लोग चार चीज़ को बात करेंगे, आर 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 आर, यानी सबसे पहले रिड्यूस, फिर रिफ्यूज, उसके बाद रीयूज, उसके बाद रिसाइकल। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कम करना, यानी रिड्यूस क्या होता है। तो अपनी आवश्यकता के अनुसार ही सामान खरीदें। कम करना का मतलब है रिड्यूस, अपनी आवश्यकता के अनुसार ही सामान खरीदें। उसके बाद मना करना यानी रिफ्यूज, प्लास्टिक से बने सामानों या पॉलीथीन थैली के उपयोग से बचें, यानी हमको प्लास्टिक से बने सामानों या पॉलीथीन थैली से उपयोग से बचना है, यानी इसको मना करना है, रिफ्यूज करना है। उसके बाद पुनः उपयोग यानी रीयूज, बहुत सी वस्तुओं को हम अपनी समझदारी से पुनः उपयोग में ला सकते हैं, जैसे पुरानी बाल्टियों के टूटने पर उसे कूड़ेदान या गमले के ऊपर से उपयोग में लाना, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, रीयूज कहते हैं। यानी बहुत सी वस्तुओं को हम अपनी समझदारी से पुनः उपयोग में ला सकते हैं। मान लीजिए कोई बाल्टी आपकी टूट गई, पुरानी बाल्टियों को टूटने पर उसे कूड़ेदान या गमले के रूप में उपयोग में ला सकते हैं, तो इसको हम लोग रीयूज कहते हैं। पुनः चक्रित करना यानी रिसाइकल करना, यानी ऐसी वस्तुएं जो पुनः चक्रित हो जाती हैं उसे कबाड़ी वाले को दे दें, जैसे पुराने कागज़, समाचार पत्र, लोहे व कांच के टुकड़े आदि पुनः चक्रण के द्वारा बहुत से अपशिष्ट पदार्थों को गलाकर पुनः प्रयोग में लाया जा सकता है। तो ये सब क्या कहलाते हैं आपको, चार चीज़ होता है इसमें, रिड्यूस, फिर रिफ्यूज, फिर रीयूज, फिर रिसाइकल। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टेथोस्कोप क्या होता है, तो दिल की धड़कन सुनने के लिए स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। वहीं रक्तचाप मीटर के द्वारा रक्त के दबाव को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। स्टॉप वॉच क्या होता है, तो समय रिकॉर्ड करने के लिए स्टॉप वॉच का प्रयोग करते हैं हम लोग। इसके अलावा आपका थर्मामीटर क्या होता है, शरीर का तापमान मापने के लिए थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है। वजन मशीन क्या होती है आपकी, वजन मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसके लिए किया जाता है, वजन मापने के लिए इस मशीन का प्रयोग किया जाता है। तो आपका स्टेथोस्कोप की बात करें, दिल की धड़कन सुनने के लिए, रक्तचाप मीटर रक्त के दबाव को रिकॉर्ड करने के लिए, स्टॉप वॉच समय रिकॉर्ड करने के लिए, थर्मामीटर शरीर का तापमान मापने के लिए, वजन मशीन वजन मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। हमारे शरीर को यह ऊर्जा भोजन के माध्यम से प्राप्त होती है। ऊर्जा व क्षमता या शक्ति होती है जिसके द्वारा हम विभिन्न कार्य करते हैं। यानी ऊर्जा क्या होती है, हमारे शरीर को जिसके भोजन के द्वारा वह ऊर्जा में प्राप्त होती है। ऊर्जा व क्षमता या शक्ति होती है जिसके द्वारा हम विभिन्न कार्य को करते हैं। यानी हम लोग दैनिक जीवन में जिसको खाने पीने में उपयोग करते हैं, जिसके माध्यम से हमें शरीर को ऊर्जा मिलती है, वही सब हमको ऊर्जा कहलाता है।
ठीक, स्वस्थ रहने के लिए हमें संतुलित भोजन करना अति आवश्यक होता है। तो आप लोगों ने संतुलित आहार सुना होगा। तो स्वस्थ रहने के लिए हमें संतुलित भोजन करना चाहिए, जिससे ऊर्जा देने वाले पदार्थ कार्बोहाइड्रेट और वसा, शरीर की वृद्धि करने वाले पदार्थ प्रोटीन तथा रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले पदार्थ विटामिन और खनिज लवण संतुलित मात्रा में होते हैं। तो स्वस्थ रहने के लिए हमें संतुलित भोजन करना चाहिए, जिससे ऊर्जा देने वाले पदार्थ कार्बोहाइड्रेट और वसा, शरीर की शरीर की वृद्धि करने वाले पदार्थ प्रोटीन तथा रोगों की सुरक्षा प्रदान करने वाले पदार्थ विटामिन तथा खनिज लवण संतुलित मात्रा में होने चाहिए। तो आप लोग जो दैनिक दैनिक जीवन में खाने पीने का उपयोग करते हैं, सब संतुलित आहार में होना चाहिए। हमें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन लेना चाहिए, हमें विटामिन पर्याप्त मात्रा में लेने चाहिए, कार्बोहाइड्रेट वसा भी संतुलित आहार में लेना चाहिए। यानी हर चीज़ हमको संतुलित मात्रा में खाना चाहिए, कोई ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, ना किसी चीज़ को कम खाना चाहिए। उसके अलावा दूध अवश्य पीना चाहिए, हमको दूध अवश्य पीना चाहिए। दूध एक संपूर्ण आहार है क्योंकि इसमें लगभग सभी पोषक तत्व मौजूद होते हैं। तो दूध अवश्य पीना चाहिए। दूध एक संपूर्ण आहार होता है क्योंकि इसमें लगभग सभी पोषक तत्व होते हैं। तो दूध में भी सभी पोषक तत्व होते हैं, हमें डेली दूध पीना चाहिए, यह हमारे शरीर के लिए लाभदायक होता है। भारतवर्ष में रबी नवंबर से मार्च तक तथा खरीफ जो होती है अगस्त से अक्टूबर के बीच में होती है। दोनों ऋतुओं में प्याज उगाया जाता है। प्याज में विटामिन सी, फास्फोरस आदि पौष्टिक तत्व पाया जाता है। तो भारतवर्ष में रबी जो होती है वह नवंबर से मार्च के बीच होती है तथा खरीफ जो होती है अगस्त से अक्टूबर के बीच होती है। दोनों ऋतुओं में ही प्याज उगाया जाता है। प्याज में विटामिन सी, फास्फोरस आदि पौष्टिक तत्व मौजूद होते हैं। तो खरीफ की फसल वर्षा के आगमन अर्थात जून जुलाई से बोई जाती है और रबी फसल जो होती है, रबी फसल की बात की जाए तो यह फसल आपकी आपकी शरद ऋतु अर्थात अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है। तो खरीफ की फसल वर्षा के आगमन अर्थात जून जुलाई में बोई जाती है और रबी की फसल जो होती है शरद ऋतु अर्थात अक्टूबर नवंबर में आपकी बोई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ जानवर जो होते हैं शाकाहारी होते हैं तो कुछ जानवर मांसाहारी होते हैं। कुछ जानवर दोनों प्रकार के भोजन को आहार के रूप में लेते हैं तो जो सर्वाहारी कहलाते हैं। यानी आप, आप लोग जब देखे होंगे कुछ जानवर जो होते हैं वह शाकाहारी होते हैं और कुछ जानवर ही आपके मांसाहारी होते हैं। कुछ जानवर दोनों प्रकार के भोजन को आहार के रूप में लेते हैं जो सर्वाहारी कहलाते हैं। तो यहाँ से आपका पेपर में प्रश्न बन चुका है, आपके शाकाहारी जंतु कौन से होते हैं, मांसाहारी जंतु कौन से होते हैं और सर्वाहारी क्या होते हैं। तो यहाँ से पेपर में आपके प्रश्न बन चुके हैं। छत्ता मधुमक्खियों का वास स्थान होता है। तो छत्ता जो होता है वह मधुमक्खियों का वास स्थान होता है। तो छत्ता क्या होता है? मधुमक्खियों का वास स्थान होता है। प्रत्येक छत्ते में एक ही रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देने का कार्य करती है। इसका जीवन काल लगभग तीन वर्ष का होता है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खियाँ तथा कुछ मादा श्रमिक मधुमक्खियाँ भी होती हैं। श्रमिक मधुमक्खियाँ सबसे ज़्यादा काम करती हैं, जैसे मो पैदा करना, छत्ता बनाना, छत्ते की साफ सफाई व सुरक्षा करना, फूलों की खोज करना, रस एकत्रित करना, रस से शहद बनाना, अंडों की देखभाल करना। वहीं श्रमिक मधुमक्खियाँ छत्ते में सर्वाधिक संख्या में होती हैं। डंक मारने वाली भी यही मादा श्रमिक मधुमक्खी ही होती हैं। इसका जीवन काल लगभग 40 से 45 दिन का होता है। तो छत्ता का जो मधुमक्खियों का वास होता है उस स्थान को हम लोग छत्ता कहते हैं। प्रत्येक छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देने का कार्य करती है, यानी अंडे देने का कार्य कौन करती है? आपकी रानी मधुमक्खी करती है। और इसका जीवन काल लगभग तीन वर्ष का होता है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खियाँ तथा कुछ मा-, मादा श्रमिक मधुमक्खियाँ भी होती हैं। श्रमिक मधुमक्खियाँ सबसे ज़्यादा काम करती हैं, जैसे मोम पैदा करना, छत्ता बनाना, छत्ते की साफ सफाई करना, सुरक्षा करना, फूलों की खोज करना, रस एकत्रित करना, रस से शहद बनाना, अंडों की देखभाल करना। वहीं श्रमिक मधुमक्खियों की बात की जाए तो छत्ते में सर्वाधिक संख्या में होता है। डंक मारने वाले भी यही मादा श्रमिक मधुमक्खियाँ होती हैं। इसका जीवन काल 40 से 45 दिन का होता है। इनको हम लोग क्या कहते हैं? इनको हम लोग श्रमिक मधुमक्खी कहते हैं। इनका जीवन काल 40 से 45 दिन का होता है। मधुमक्खियों की तरह चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। सभी चींटियों का काम बटा रहता है। रानी चींटियां अंडे देती हैं, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती हैं, काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढ कर बिल पर लाती हैं। दीमक और ततैये भी इसी तरह समूह में रहते हैं। तो मधुमक्खियों की तरह चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। सभी चींटियों का काम बटा होता है। रानी चींटियां अंडे देती हैं, सिपाही चींटी बिल का ध्यान रखती हैं और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढ कर बिल तक लाती हैं। दीमक और ततैये भी इसी तरह समूह में रहते हैं। मधुमक्खी को क्या कहते हैं? मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। रेशम कीट को सेरीकल्चर, मछली पालने को पीसी कल्चर कहते हैं। क्या कहते हैं? पीसी कल्चर कहते हैं। जैसा कि फिगर में देख रहे होंगे, या बॉक्स होता है, इसी में मधुमक्खियों को पाला जाता है। कुछ हम लोग देख लेते हैं सेरीकल्चर। सेरीकल्चर को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर को रेशम कीट पालन कहते हैं, जिसमें सिर में रेशम के कीट घूम रहे हों। और एपीकल्चर क्या होता है? मधुमक्खी पालन। तो इसकी टिक क्या होती है? एप्पल में मुझे मधुमक्खी मिली, एप्पल में मुझे मधुमक्खी मिली। तो अगर एपीकल्चर पूछा जाएगा तो इसकी टिक क्या हो जाएगी? इसमें मधुमक्खी पालन होता है, इसकी टिक हो जाएगी एप्पल में मुझे मधुमक्खी मिली। वहीं सेरीकल्चर यानी रेशम कीट पालन की बात की जाए तो इसकी टिक हो जाएगी सिर में रेशम के कीट घूम रहे हैं। सिर में क्या कर रहे हैं? रेशम के कीट घूम रहे हैं, यानी सिर यानी सेरीकल्चर। एप्पल, एप्पल में मुझे मधुमक्खी मिली यानी एप्पल से एपीकल्चर और मधुमक्खी यानी एपीकल्चर मधुमक्खी पालन। पीसी कल्चर, पीसी कल्चर की बात की जाए तो मत्स्य पालन यानी पीस पीस के मछली खाएं, पीस पीस के मछली खाएं। तो अगर पीसी कल्चर तो मछली पालन, मत्स्य पालन। फ्लोरीकल्चर फूलों का उत्पादन यानी फ्लो में बह गए फूल, फ्लो में बह गए फूल। अगर फ्लो में बह गए फूल तो फ्लोरीकल्चर फूल का उत्पादन। उसके बाद मीठी मीठी अंगूर, मीठी मीठी अंगूर की बात की जाए यानी बीटी कल्चर, बीटी कल्चर अंगूर की खेती, बीटी कल्चर अंगूर की खेती, इसकी ट्रिक है मीठी मीठी अंगूर। ठीक, वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर यानी केंचुओं का पालन। वन में कैंची से लड़ाई हो रही थी, वन में कैंची से लड़ाई हो रही थी, वन में कैंची से लड़ाई हो रही थी, तो क्या हो जाएगा? वर्मी कल्चर केचुआ पालन। पोमोकल्चर, पोमोकल्चर क्या हो गया? फलों का उत्पादन, यानी पोमा बाबा मुझे फल दे दे, पोमा बाबा मुझे फल दे दे, यानी फलों का उत्पादन पोमोकल्चर। ठीक, आयल देकर सब्जी ले लो, आयल देकर सब्जी ले लो, ओलेरी कल्चर सब्जियों का उत्पादन, ओलेरी कल्चर सब्जियों का उत्पादन। हार्टिकल्चर बागवानी, हाथी बाग में घूम रहा है, हाथी बाग में घूम रहा है तो बाग से बागवानी और हाथी से हार्टिकल्चर, तो हार्टिकल्चर किससे हो जाएगा? बागवानी से। ठीक, एरोपोटिक, एरोपोटिक हवा में पौधे को उगाना, यानी एरोप्लेन हवा में पौधे उगा रहे हैं, एरोप्लेन हवा में पौधे उगा रहे हैं, एरोपोटिक हवा में पौधे उगाना। हाइड्रोपोनिक्स पानी में पौधों को उगाना, यानी हड्डियों को पानी में डालकर पौधों को उगाओ, यानी हाइड्रोपोनिक्स पानी में पौधों को उगाना। इसमें जो जो मेन मेन है आपका सेरीकल्चर हो गया, रेशम कीट पालन, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन, पीसी कल्चर मत्स्य पालन, फ्लोरिकल्चर फूलों का उत्पादन, बीटी कल्चर अंगूर की खेती, वर्मी कल्चर केचुआ पालन हो गया आपका, पोमोकल्चर फलों का उत्पादन, ओलेरी कल्चर सब्जियों का उत्पादन, हार्टिकल्चर बागवानी, एरोपोटिक हवा में उगाने वाला पौधा, हाइड्रोपोनिक्स पानी में उगाने वाला पौधा पौधा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दुनिया में मशहूर पश्मीना, दुनिया में मशहूर पश्मीना सालें होती हैं या बहुत गर्म होती हैं, ये मोटी नहीं होती हैं। ये पश्मीना पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल नस्ल से बनाई जाती हैं। तो पश्मीना जो होती है दुनिया में मशहूर पश्मीना सालें होती हैं जो बहुत गर्म होती हैं, ये मोटी नहीं होती, या पश्मीना पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल से बनती हैं, जैसा फिगर में देख रहे होंगे, इसी को हम लोग पश्मीना साल कहते हैं। माना जाता है कि एक पश्मीना साल को छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है, यानी एक पश्मीना साल में छः स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है। इतनी गर्म पर मोटी बिल्कुल भी नहीं होती है। पश्मीना बनता है पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल से जो लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह रह सकते हैं। यहाँ सर्दियों में तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से बहुत कम यानी माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। लगभग ढाई सौ घंटे की बुनाई के बाद एक सादी पश्मीना साल बनाई जाती है। तो लगभग ढाई सौ घंटे की बुनाई के बाद एक सादी पश्मीना साल बनाई जाती है। इन्हीं खास बकरियों के नस्ल से पश्मीना साल बनाई जाती है। मनुष्य द्वारा पाला जाने वाला सबसे पहला पशु कुत्ता था। तो मनुष्य द्वारा पाला जाने वाला सबसे पहला पशु जो था वह कुत्ता था। हजारों वर्ष पूर्व कबूतरों का प्रयोग संदेशवाहक के रूप में किया जाता है। तो मनुष्य द्वारा पाला जाने वाला सबसे पहला जो पशु था वह कुत्ता था। हजारों वर्ष पूर्व कबूतरों का प्रयोग संदेशवाहक के रूप में किया जाता था। तो पहला कुत्ता जो मनुष्य ने पाला था वो पहला कुत्ता था और संदेश के रूप में कबूतर का प्रयोग किया जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
केचुआ जो है भूमि के अंदर रहता है। तो केचुआ जो होता है या भूमि के अंदर रहता है तथा भूमि को उपजाऊ बनाने में मदद करता है, इसलिए इसे किसानों का मित्र कहा जाता है। तो केचुआ जो होता है या भूमि के अंदर रहता है तथा भूमि को उपजाऊ बनाने में मदद करता है, इसलिए इसे हम लोग केचु किसानों का मित्र भी कहा जाता है। तो आज के सेशन को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगला पार्ट हम लोग कल देखेंगे, जिसमें हम लोग इसके आगे के चैप्टर को कवर करेंगे। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये क्लासेज आपको कैसी लगी। आप लोग S C R T primary book की छः सात आठ का निचोड़ देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस सीरीज़ को हम लोग स्टार्ट करें, क्योंकि आप लोग जितना अच्छा फीडबैक देंगे उतनी अच्छी क्लासेज हम लोग आप लोग के लिए लाएंगे। अगर आप लोग S C R T six to eight का पूरा निचोड़ देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी। कल से हम लोग S C R T six to eight की आपकी हिस्ट्री और जियोग्राफी की बुकों को भी स्टार्ट कर देंगे, जो प्राइमरी में आपकी बुकें पूछी जाती हैं, हमारा नागरिक शास्त्र यहाँ से और भूगोल की बुकें, उनको भी हम लोग स्टार्ट कर देंगे। तो अगर आप लोग super tet आपको पास करना है, यूपी टेट आपको पास करना है, तो super TET UP TET pass करने के लिए आपको S C R T six to eight की बुकें पढ़ने ही पड़ेंगी। तो इसकी हम लोग S C R T filter series हम लोग आज से स्टार्ट कर दे रहे हैं। आज की क्लास को आपको ज़रूर बताना है आपको यह क्लास कैसे लगी, कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हूँ, उस लिंक से ज़रूर जुड़ जाइएगा। जैसे ही class 4 की आपकी बुक समाप्त होगी, इसका Pdf मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूँगा। लेकिन तब तक आप लोग एक काम करिएगा, इसकी नोट्स आप बनाते चलिएगा, क्योंकि मैं नोट्स तो दूंगा लेकिन जब तक आप लोग खुद से नोट्स नहीं बनाएंगे, आप लोग वीडियो को देखते देखते इसका नोट्स बनाते चलिए, इसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। लगभग आप लोग यकीन मानिए चार महीने तक हमारे साथ बने रहे तो चार महीने में super tet और यूपी टेट का पूरा सिलेबस मैं आपका कवर करवा दूंगा। आप लोग अच्छे से इसकी नोट्स भी तैयार कर रहे होंगे, कर चुके होंगे। उसके बाद आपको लगातार प्रैक्टिस करनी है और प्रैक्टिस हम लोग बहुत ही बेहतरीन करवाएंगे। तो आप लोग बेफिक्र रहिए, बस चैनल के साथ बने रहिए। चलिए आज के सेशन को मैं ही समाप्त करते हैं, कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।